स्क्रीन शेयर है आपसे?
जी ma'am, share.
Yes ma'am. Yes ma'am.
Okay जी। अच्छा, इस तरह से है कि पहले मैंने आपको एक कंप्लीट टास्क जो है ना प्रोडक्ट हंटिंग का, मैंने वो शेयर कर दिया आपके साथ कि इन एक्चुअल प्रोडक्ट हंटिंग हमने देखा कि प्रोडक्ट हंटिंग हम करते हैं और यानी कि एक विनिंग प्रोडक्ट को कैसे क्राइटेरिया पे मीट करके एक विनिंग प्रोडक्ट को हम फाइंड आउट कर सकते हैं। एक सेकेंड स्टूडेंट्स।
पापा
अच्छा जी स्टूडेंट्स, इस तरह से है कि product sourcing पे हम मूव ऑन कर रहे हैं और product sourcing के बारे में ये है कि let's suppose कि हमने प्रोडक्ट एक हंट की और वो विनिंग प्रोडक्ट थी, ठीक है, हमने क्लाइंट को सेल आउट किया है और क्लाइंट ने अब अगला टास्क हमें असाइन किया जी। एक डिपेंड करता है कि आपको ये टास्क वाइज भी प्रोजेक्ट मिल सकते हैं या फिर आपको परमानेंट क्लाइंट भी मिल सकते हैं, ठीक है।
क्या कर लो।
जवेरी, आप अपना माइक जो है वो ऑफ कर लें। अच्छा, इस तरह है कि मैं आपको बताने जा रही थी कि इन एक्चुअल हमें टास्क वाइज भी ये प्रोजेक्ट मिल सकते हैं, ठीक है। Let's see कि आप यानी कि कोई आपको ये कह दे कि प्रोडक्ट आप मेरे लिए हंट करके दें। ये आज का ही एक एक्सपीरियंस है, मेरी स्टूडेंट है, मैं भी वो क्लास में आई हूँ और उनको उन्होंने प्रोडक्ट लगाई और वो क्राइटेरिया पे थोड़ी डाइवर्ट कर रही थी, ठीक है, डेविएट कर रही थी प्रोडक्ट क्राइटेरिया से, बट फिर भी क्लाइंट ने कहा कि मेरी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ये प्रोडक्ट मुझे अच्छी लगी है, मेरे पास इतना बजट है और मैं ये बाय कर लूँगा। मैं आपको कंफर्म करें, आवाज़ सबको आ रही है?
Yes ma'am.
Yes ma'am. Yes ma'am.
जी।
और मैं ठीक है, मैं आपको क्यों बार बार कह रही होती हूँ आपको ग्रुप में एक्टिव हो जाए, आप ग्रुप में एक्टिव हो जाए। मैंने इवन दो इतने ये अपने बैच फेलो की एग्जांपल्स हैं मेरे सामने कि जब मैं ये ट्रेनिंग ले रही थी तो तब यानी कि उन्होंने अपनी सक्सेस स्टोरीज भी शेयर की थी कि बट क्लाइंट कैसे मिले थे कि जस्ट आपने क्या किया था कि विजिबिलिटी बनाई थी, उन्होंने मेरे बैच फेलो थे और उन्होंने क्या किया कि प्रोडक्ट जो है वो उनकी इतनी नहीं थी, क्राइटेरिया पे मैच नहीं कर रही थी, लेकिन फिर भी उन्होंने ग्रुप्स में लगाई, ठीक है। अब मैं बताने जा रही हूँ कि वर्थ आपकी विजिबिलिटी की कितनी होती है। तो उन्होंने लगाई और उनकी वो प्रोडक्ट ना सेल आउट हो गई, सेल आउट नहीं हुई लेकिन उनको क्लाइंट मिल गया।
अभी क्लाइंट ने जो है ना सम टाइम ऐसा होता है कि उन्होंने ऑलरेडी प्रोडक्ट हंट की होती है, जस्ट उनको अगले टास्क के लिए भी ये चाहिए होता है। तो विजिबिलिटी, एक्टिवनेस बहुत मैटर करती है, जो कि मैं आपको बता बता के थक चुकी हूँ। और ये बैच 4 में मैं कुछ स्टूडेंट्स हैं जिनको मैं देख रही हूँ एक्टिव, बाकी सारे ही जो है ना वो चुप करके बैठे हैं। तो ऐसे नहीं करें, ऐसे बिल्कुल भी आपका जो है ना वो यानी कि जो मैं देखती हूँ अपने और मेरे सामने एग्जाम्पल्स होती हैं, मैं अक्सर स्टेटस पे लगा के बता रही होती हूँ कि ये वो एक्टिव स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अपना माइलस्टोन अचीव किया है। राइट now batch 3 में से रहीम स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने माशाल्लाह से 25,000 उन्होंने लिस्टिंग से लिया है, इवन दो यानी कि लिस्टिंग से अर्न किया है। इसके अलावा यानी कि एक्टिव स्टूडेंट हैं, जस्ट उनकी मैं बात कर रही हूँ। हसन हमदानी है, उन्होंने माशाल्लाह से यानी कि उनको क्लाइंट भी मिल चुका है और वो उनके साथ लॉन्च कर रहे हैं, इवन दो उन्होंने प्रोडक्ट भी सेल आउट कर ली हुई है। इसके अलावा उन्होंने अब सोर्सिंग पे मूव ऑन किए हुए हैं। ये जस्ट मैं आपको मोटिवेशनल पॉइंट व्यू से बता रही हूँ कि एक्टिवनेस का फ़ायदा कितना होता है। बट आप में से मुझे कोई भी एक्टिव नज़र नहीं आ रहा, तो ऐसे बिल्कुल ना करें, ठीक है। स्टार्ट है आपका, तो असाइनमेंट जो मैं असाइन करूँगी वो भी आपकी तरफ से मुझे आनी चाहिए। अच्छा, इस तरह से है कि product sourcing जो है ना इन एक्चुअल हमारा सेकंड टास्क है as a virtual assistant. Product hunt कर ली जाती है, उसके बाद सेकंड टास्क आ जाता है सोर्सिंग, ठीक है। सोर्सिंग हमने करवानी होती है चाइना से, alibaba.com, that's a best ever website, ठीक है। DH gate जो है वो बेसिकली वो भी रिकमेंड है, लेकिन उसमें ना हमें मसला ये आता है कि वहाँ पे हमें यानी कि प्रॉफिट मार्जिन इतना नहीं मिलता। सो हाईली रिकमेंड है कि आप alibaba से करें। और भी बहुत ज़्यादा वेबसाइट्स हैं, मैं आगे आपको बताती हूँ, लेकिन हाईली रिकमेंड यही है कि आप चाइना से करें। Alibaba.com China में एक वेबसाइट है, ये फेमस वेबसाइट है ऑल ओवर the world, और इसके बिहाइंड एक मेन रीज़न है जिसकी वजह से हम इसको रिकमेंड करते हैं। अच्छा, मैं मेरे पढ़ाने का मेथड ये है, मैं आपको एक चीज़ मेंशन कर दूँ स्टार्टिंग पे, मैं बार बार कंफर्मेशन लेती हूँ अपने स्टूडेंट से कि यानी कि उनको पिछला जो मैंने जितना भी पढ़ाया होता है ना, मैं साथ साथ आगे कवर करती हूँ कि आइदर उन्होंने चीज़ें ग्रास्प की हैं कि नहीं। अभी मैं आज ही क्लास ले रही थी उसकी PPC की, अपने बैच 3 वाले स्टूडेंट्स की, और लास्ट क्लास है उनकी, ये लास्ट क्लासेस चल रही हैं, और मैं उनकी क्लास ले रही थी और मैंने उनसे जिस स्टूडेंट से भी पूछा है ना, उन्होंने मुझे पीछे से जो भी मैं पूछ रही थी, बीच में जो टर्मिनोलॉजीज आ रही थी वो सारे मुझे बता रहे थे। तो ये चीज़ होती है कि कितने डेडिकेशन से आपने चीज़ें लर्न की हैं।
अच्छा, product sourcing के बारे में देखते हैं। Product sourcing is the process by which a business attains a product to sell. There are variety of methods by which seller source their product. Most seller use a combination of methods including drop shipping, wholesale or print on demand. ठीक है, अभी अगर इन एक्चुअल बात की जाए product sourcing की, तो product sourcing बेसिकली ये है कि डेफिनेटली हर एक ने कहीं से भी अपने बिजनेस को रिटेन करने के लिए, अपने बिजनेस को डेवलप करने के लिए कहीं से भी प्रोडक्ट सोर्स किया है, तो that's include in product sourcing. Methodologies product sourcing में बहुत ज़्यादा होते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं, ड्रॉप शिपर, ठीक है, ड्रॉप शिपिंग करते हैं। कुछ लोग होलसेलर से ले लेते हैं, ठीक है, होलसेल प्राइस पे प्रोडक्ट लेके उसकी सोर्सिंग करते हैं। कुछ लोग जो है वो प्रिंट ऑन डिमांड यानी कि प्राइवेट लेबल करते हैं। प्राइवेट लेबल में हम क्या करते हैं कि वो फिर ये वेबसाइट्स हैं जहाँ से हमने प्रोडक्ट सोर्स करवानी होती है। Different models, different ways of sourcing कर रहे होते हैं। बट अगर हम प्राइवेट लेबल की बात करें तो alibaba, ये वेबसाइट्स हैं लाइक DHgate 16 या 1688, DHgate, made in China, ठीक है, global sources, trade key and Asian products, sale who and ये तमाम जो है ना wholesale central, drop shipping sites and many more. यानी इसके अलावा बहुत ज़्यादा वेबसाइट्स आपको नज़र आ रही हैं और इसके अलावा भी बहुत ज़्यादा है। ये अभी मैंने मेंशन नहीं सारी की हुई, इसके अलावा भी बहुत ज़्यादा है, बट हाईली रिकमेंड क्या है, alibaba.com, ठीक है। अब alibaba.com को क्यों रेफर किया जाता है, बाकियों को क्यों नहीं? क्योंकि एक तो रीज़न ये है इसके बिहाइंड, इसमें से प्रॉफिट मार्जिन हमें अच्छा मिल जाता है, ठीक है। सेकंड रीज़न ये है कि यहाँ से हमें जो है ना वो हमारी सोर्सिंग इफेक्टिव हो जाती है। चाइना में जो चाइनीज़ हैं उनको हम अपनी बातों में अच्छी खासी जो है ना वो उनको निगोशिएट कर सकते हैं। सेकंड थिंग कि ये जो है वो हमें ट्रेड एश्योरेंस की पॉलिसी देता है जो कि कोई वेबसाइट नहीं हमें देती, ठीक है। मैं आगे जाके ट्रेड एश्योरेंस का आपको कंप्लीट गाइड करती हूँ। अच्छा, there are various platform for product sourcing, choices is yours, but I will discuss about Alibaba. Many of sellers are happily engage to Alibaba, ठीक है। अब alibaba को ही क्यों चूज किया जाता है? Because Alibaba जो है हमें ट्रेड एश्योरेंस की पॉलिसी देता है। मैंने ऑलरेडी बताया आपको कि ट्रेड एश्योरेंस, अब ट्रेड एश्योरेंस क्या है कि let's suppose के यानी कि alibaba पे मैं प्रोडक्ट जो है वो सेल आउट करना, मैंने बाय करनी है, परचेज करनी है, तो जो यानी कि बायर है एंड क्लाइंट, इसके दरमियान alibaba ज़मानत के तौर पर एक्ट करता है कि यहाँ पे स्कैम नहीं हो सकता। वो किस तरह?
alibaba क्या करेगा कि बायर ने प्रोडक्ट लेनी है सप्लायर से, ठीक है, alibaba बायर से पहले अपने पास पैसे रखेगा, पेमेंट अपने पास मंगवाएगा, ठीक है। जब सप्लायर बायर को प्रोडक्ट यानी कि सोर्स करवा देगा, ठीक है, बायर से कंफर्मेशन alibaba लेगा कि आइदर आपको प्रोडक्ट मिल चुकी है, क्या कोई बीच में वो प्रोडक्ट ब्रेकेबल तो नहीं, कोई मसला तो नहीं शिपमेंट में। अगर बायर कह दे कि ओके है तो then alibaba ने वही पेमेंट जो है वो फिर सप्लायर को देनी होती है। सो इन एक्चुअल alibaba जो है वो वहाँ पे जमानत के तौर पर एक्ट कर रहा होता है। So that's why highly recommend है कि alibaba को चूज़ किया जाए, ताकि कोई भी स्कैम हो तो alibaba वहाँ पे हमारी ज़मानत के तौर पर एक्ट करेगा, हम वहाँ पे सिक्योर होते हैं। So in actual security provide करता है। सो that's why इस alibaba वेबसाइट को रेकमेंड किया जाता है। Many of seller happily engage to Alibaba suppliers because of lower manufacturing cost. ठीक है, इनकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट भी कम ही होती है। जैसा मैंने आपको प्रॉफिट मार्जिन में बताया ना कि वहाँ पे अमेज़न पे 9.99 I think so dollar की प्रोडक्ट सेल आउट हो रही थी, तो हम alibaba पे गए हैं तो वहाँ पे 0.65 की मिल गई है। वो तो एक अलहदा बात है कि शिपमेंट के डाल के हमें मार्जिन नहीं अच्छा मिल सका और हमें इस प्राइस को भी फिर गिराना पड़ता है, इस प्राइस को भी नीचे लाना पड़ता है सप्लायर को, ताकि वो हमें अच्छी प्राइस में इस रेंज में प्राइस दे दें ताकि हम आगे जाके प्रॉफिट मार्जिन हमारा बन सके। सो नेगोशिएशन किस तरह से करते हैं वो इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। Things to finalize connecting to supplier. ठीक है, अभी सप्लायर से बात करने से पहले ये चीज़ों का आपको आइडिया होना चाहिए। क्या क्या चीज़ें हैं जी। प्रॉफिट मार्जिन, ठीक है, डिमांड लेवल, प्रोडक्ट का डिमांड कैसी है, क्या ऐसी प्रोडक्ट तो नहीं, क्या इन एक्चुअल तो यही हो गया ना कि आपने क्राइटेरिया देखना प्रोडक्ट विनिंग है कि नहीं, क्या डिमांड हाई है उसकी, ठीक है, और कंपटीशन उसका कैसा है। इतनी कंपेटिटिव प्रोडक्ट होगी तो क्या फ़ायदा, चाइना से भी आप सोर्स करवाएंगे, इन्वेंट्री ज़ाहिर है आप भी चाइना वाले 500 पीस से कम दे ही नहीं रहे। पहले स्टार्ट पे ऐसे होता था। क्लास ये कंफर्म करें, आवाज़ सबको आ रही है?
जी Ma'am.
Yes ma'am.
और
Yes ma'am.
जी Ma'am, आ रही है।
Yes ma'am. Yes.
यस।
ओके, अच्छा, इस तरह से एक क्लास मैं आपको बताने जा रही थी कि यानी कि कंपटीशन जो है ना, पहले ऐसे होता था कि अब ना कंपटीशन हर चीज़ में बड़ा इन हो गया है। पहले ऐसे होता था कि मतलब हमें ना alibaba वाले जो है वो 200 पीस पे भी सोर्सिंग करवा देते थे, ठीक है। अब अगर हम बात करें तो सोर्सिंग जो है ना वो 200 पीस पे कोई भी नहीं मानता, MOQ 200 पे कोई भी नहीं मान रहा। मिनिमम MOQ उनके 500 होते हैं। ये पिछले दिनों में ना Q4 गया है और Q4 एक ऐसा सीज़न है अमेज़न पे जो जिसमें ना यानी कि हमें यानी ना ही हम प्राइवेट लेबल रेकमेंड करते हैं, ना ही होलसेल रेकमेंड करते हैं। तो इन एक्चुअल उन डेज़ में ना हमें डेफिनेटली इन्वेंट्री का लॉस होता है चाइनीज़ सप्लायर को, या जहाँ से भी सोर्सिंग करेंगे तो उन डेज़ में ना हमें हमारी सोर्सिंग इफेक्टिव भी नहीं हो पाती और सोर्सिंग का लीड टाइम हमें ज़्यादा मिल जाता है। सो that's why ना रेकमेंड नहीं है कि उन डेज़ में हम कोई भी लॉन्च करें। एक सेकेंड। अच्छा, मैं बताने जा रही थी कि हमने क्या करना है, सप्लायर से बातचीत करने से पहले ना हमने यानी ये तमाम चीज़ें फाइनलाइज करके सप्लायर के पास जाना है। प्रॉफिट मार्जिन क्या है, डिमांड लेवल क्या है प्रोडक्ट की, कंपटीशन कितना है, ठीक है। उसके बाद हमने ना 5 सेलर पे फोकस करना है जो कि स्पॉन्सर्ड एड नहीं होगा, ठीक है। यानी कि it's mean हमारा कंपटीशन स्पॉन्सर वालों के साथ नहीं है। मैंने आपको बताया हुआ स्पॉन्सर्ड कौन से होते हैं, जिन्होंने अमेज़न पे PPC run की होती है, उनके प्रोडक्ट के साथ स्पॉन्सर्ड राइट किया होता है, ठीक है। हमारा उनके साथ कंपटीशन नहीं है, बट हमारा फोकस होता है 5 सेलर पे, 5 सेलर पे फोकस होता है हमारा, ठीक है। टारगेटेबल नंबर्स ऑफ रिव्यूज।
अस्सलाम वालेकुम।
जी वालेकुम सलाम। अच्छा, ये क्वेरी जो है ना ये लास्ट पे रखेंगे। हसन आपका माइक ऑन है, आप माइक ऑफ कर लें। ये जो ही ये होता है ना कंप्लीट होता है तो इंशाल्लाह हम क्वेरीज पे आते हैं। अच्छा, मैं बताना चाह रही थी आपको कि 5 सेलर के साथ हमारा कंपटीशन होता है, हमने उन पे फोकस करना होता है जो टॉप 10 में होते हैं ना, उनमें से टॉप 5 में आपने उनके साथ कंपटीशन होता है कि हम उनके अकॉर्डिंग अपनी सोर्सिंग करवाएं। इसके अलावा टारगेटेबल नंबर ऑफ रिव्यूज़, ठीक है। कंपेटिटर कौन सा सिलेक्ट करते हैं हम कि इन एक्चुअल जिसके रिव्यूज़ कम हो, रेवेन्यू हाई हो। No Amazon and brand dominancy, ठीक है, अमेजोन और ब्रांड डोमिनेंसी ना हो, यानी कि जो हम कंपेटिटर चूज कर रहे हैं उनमें अमेजोन और ब्रांड ना हो, ठीक है। Finalize your 2 competitors and read negative reviews. अच्छा, हमने क्या करना है कि अपना कंपेटिटर को फाइनल करके उसके नेगेटिव रिव्यूज़ को ना पढ़ना होता है, अच्छे तरीके से रीड आउट करते हैं, और फिर उन्हीं नेगेटिव रिव्यूज़ को हमने सप्लायर को बताना होता है कि सप्लायर मेरे कंपेटिटर में ये नेगेटिव फॉल्ट्स हैं, ये नेगेटिव रिव्यूज़ हैं और मेरी प्रोडक्ट में ये वाले नहीं आने चाहिए, ठीक है। आपने अपने कंपेटिटर से यूनिक बन के जाना होता है ताकि आपको सेल आए। कंपेटिटर के साथ कंपटीशन है ना, तो कंपेटिटर ने जो जो चीज़ें की हुई हैं, आप यानी कि ये करेंगे कि आप उसके साथ मतलब कि उससे थोड़े से यूनिक नजर आए ताकि आपको सेल आए, कंपेटिटर के मुकाबले में बायर आपको प्रेफर करे। सो ये चीज़ें मेक श्योर करनी होती है। Exact quantity and pictures and its bundling, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको आइडिया होना चाहिए कि क्वांटिटी आपकी कितनी है, पिक्चर्स कौन सी आपने लगानी है, आई कैचिंग पिक्चर्स होनी चाहिए, ठीक है। ये स्पेशल आप फोटोग्राफर को हायर करके तो ये आप सर्विस लेते हैं। Finalize brand name, brand name आपने पहले फाइनलाइज कर लेना होता है, ठीक है। जब आप प्रोडक्ट हंट कर लेते हैं तो उसके बाद ब्रांड नेम फाइनल करके then आपने, क्योंकि ब्रांड नेम लोगो भी तो आपने लगवाना है ना, तो पीछे ट्रेडमार्क भी रजिस्टर तभी होता है जब आपका ब्रांड नेम ओके हो। सो ब्रांड नेम जो है ना वो क्लाइंट या फिर आप भी क्लाइंट को सजेस्ट कर सकते हैं, बट ये इन एक्चुअल क्लाइंट ही अपने ब्रांड का नेम आया, वो कुछ सोच के आया ना ब्रांड पे करने, तो वो अपनी मर्जी से अपना ब्रांड का नेम रखेगा। File trademark application, either trademark application है। Brand logo follow two colour, जब लोगो लगाने हैं ना ब्रांड के ऊपर तो उसमें आपने दो कलर यूज करने हैं जो कि रेकमेंड है, दो कलर, ठीक है, जिससे ज़्यादा ना हो, क्योंकि आप प्रोफेशनल नहीं लगेंगे। Things to finalize, okay, how to choose supplier on Alibaba, ये हम नेक्स्ट देखते हैं, रिकॉर्डिंग एंड पे जा रही है कि हम सप्लायर को चूज कैसे करते हैं alibaba से, इन क्राइटेरिया पे मैच करके ना एक सप्लायर को, तो तब हम चूज करते हैं। जिस तरह प्रोडक्ट हंटिंग का क्राइटेरिया होता है ना, सेम लाइक that supplier को चूज करने का भी एक क्राइटेरिया होता है। तो आपने दोबारा ज्वाइनिंग लेनी है ये नेक्स्ट लिंक से, मे बी मैं आपको सेंड कर दूं या इसी लिंक से दोबारा हो जाए तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगी।
मैम।
जी जी,
मैम, अगर आप हमें जो है ना डमी अकाउंट थोड़ा सा बनाना सिखा दें तो जैसे हमारी साथ साथ प्रैक्टिस भी होती रहेगी, ऐसे मैम हो सकता है? या अगर कोई वीडियो हो ऐसी तो आप शेयर कर दें।
डमी, हाँ डमी डमी अकाउंट में भी बाकी स्टूडेंट ने बना लिया हुआ है। डमी अकाउंट बनाया हुआ किसी ने?
अच्छा।
No ma'am.
अच्छा, डमी अकाउंट किसी ने भी नहीं बनाया।
No ma'am.
मैम, यूट्यूब पे आप।
चले चले, इस तरह से है कि मैं ना इसका अगले लेक्चर में आपको कंप्लीट गाइड करती हूँ डमी अकाउंट का।
Ji ma'am, thank you so much.
ma'am, आपकी एक वीडियो है उस पे, वो मैंने देखी थी यूट्यूब।